अस्सलाम अलेकुम वेलकम टू आमनास रेक्शन कैसे हैं आप सब चलें जनाब स्टार्ट कर लेते हैं अपना रेक्शन वीडियो और आपने वीडियो को लाइक जरूर कर देना है और बात करेंगे यहाँ पर बड़ी के विलॉग की अच्छा मुझे बड़ी का विलॉग वैस सब्सक्राइशन में आज इनकी वीडियो आही गई है वैसे यह मेरे पास सब्ड हैं ऐसा नहीं कि मैंने इनको सब्ड नहीं किया हुआ है शी इस बट मैं इनके जो विलॉग का नोटिफिकेशन है ना वो मैंने ओफ कर रख है तो बाद अकात ऐसा भी होता है कि आपके पास क या के विलॉग्स जो है ना वो रिकमेंडेशन में भी आने लगते हैं यानि आपको यूट्यूब रेफर करता है यह वाली चीज भी होती है अगर आपने किसी को सब्सक्राइब किया हुआ है नोटिफिकेशन ओन नहीं किया तो भी इनके विलॉग्स का नोटिफिकेशन आ और वो क्लिफ लगाई थी उन्होंने एक और विलॉगर है जो के इंडियन मॉम है और उनकी कोई क्लिफ थी उनको कुछ क्वेस्चन किया था उनके सब्सक्राइबर्स ने तो इस चीज को लेकर जो महतरमा है यानि जो फैन्स आहबा है उन्होंने पूरा जो क्लिफ है वो सि किया रही है कि जितने लोग अबादात दिखाते हैं या क्लिफ कैपचर करते हैं डिफरेंट एंगल से कैपचर करते हैं तो वो रियल नहीं होता बलके वो विलॉग के लिए होता है अच्छा इसमें कोई वो भी नहीं है मतलब बहुत सारे लोग पते हैं क्या करते हैं जिस वो अपनी एक कहते हैं आपको एक मैसेज कनवे कर देते हैं अपने विलॉग के थृूप के रमजान में इस इस तरह से हम लोग मौमलात करते हैं हो सकता है जाहर सी बात है वो उस टाइम नमाज ना होती हो देखें जो चीज मैं फील करती हूँ ना उसको मैं बयान करती क्योंकि नमाज जब होती है तो बिल्कुल फोकस्ट होके होती है लेकिन एक बतौर मुसल्मान एक मैसेज कनवे करना आगे कि इस तरह से नमाज पढ़ी जाती है इस तरह से हम दूआ करते हैं ना तो ये वाली चीज मैं भी फील करती हूँ और इसमें मुझे मैंने कहा ना को विलॉगर है जो कि अपने विलॉग में उन्होंने कुछ एकाथ क्लिप्स जो है वो नमाज के दिखा दिये या दूआ के दिखा दिये है ना तो ये वाला काम इन्होंने किया और इनकी पूरी कोशिश थी कि ये सितारा को फेक साबित करें लेकिन बड़ी और पीछे रह जा ना साइट पर लगा देना चाहिए था ताकि उनकी जो बेकरार रूह है वो काम हो जाए और उसको तसली मिल जाए और देखें आपने आज उनको इतना बेकरार किया कि उन्होंने अपने विलॉग में कलाम पाक रखर रहल पर साथ बच्ची को बिठा लिया ठीक है अब मसलस जो बच्ची है वो तो बच्ची मासूम है उसको तो कुछ पता ही नहीं है ना एक साल से थोड़ा उपर होई है उस बच्ची को क्या पता वो तो बिल्कुल फरिश्टा मासूम बच्ची है तो उसे कुछ भी नहीं पता लेकिन इन्हें जरूर पता है और इनका जो विलॉग capture कर रहा है उस time उस clip को shoot कर रहा है उसे भी पता है कि क्या shoot करना है कैमरा मुसलसल shake हो रहा है fix नहीं किया किसी के हाथ में पकड़ा दिया कि मैं इस तरह से ये काम कर रही हूँ यहाँ पर मैं रहल के उपर कलाम पाक लेकर बैटी हूँ और आपको capture करना है इस तरह दिखाना है कि जैसे मैं कलाम पाक पर नहीं हूँ साथ की दो जाने मास बिचा लिये एक पर बच्ची को जबरदस्ती बिठा लिया है ना ये वाला काम इनों ने किया तो आप पीछे रह गई जो इनकी फैन है आपको ये वाला कलिप उठा कर इनका जरूर लगाना चाहिए कि विलॉक के लिए बड़ी ने क्या किया मतलब बड़ी ने अपने किसी बहुती बड़े को हो सकता है वो बड़ा बच्चा हो हो सकता है वो बड़ी बेटी हो कोई भी हो उसको खड़ा कर दिया कैमरा लेके या हो सकता है इनके मिस्टर हो और कहा कि एक क्लिप जल्दी से शूट तो करो और फॉरण से डालो अबादत का क्लिप बहुत दिन से डाला नहीं है तो ये वाला काम इन्होंने भी कर दिया अब आप क्या बोलेंगी कि ये फेक हैं या फिर ये रेल हैं क्योंकि फेक और रेल के दर्मयान आपने यहां पर एक कॉंपिटिशन जो है वो चलाया हुआ था तो आपकी जो बड़ी है ना जिनकी के आप फैन है उन्हों ही ने आपको एक मिरर दिखा दिया कि भूली कैसे भूली कैसे याद क्यों नहीं रखा है ना ये वाली चीज़ हुई फिर मैं इनका विलॉग स्किप कर करके देखती गई तो ये हरम में गई और वहां जाकर ये बैठी ही आदस्तर खान पर और रोजा अफ़तार का वक्ता और इसी तरह से मैंने सुना है मजिल नवी स्लिल लाई वाली वाली में मतलब अफ़तार तो वहां पर एक कहते हैं ना अल्ला की महमान होतें सब और अपने बंदों को मुंटखिब कर लेता है जो कि वहां पर इस तरह से अफ़तार तकसीम कर रहे होते हैं पानी तक्सीम कर रहे होते हैं खजूर तक्सीम कर रहे होते हैं ताकि जो रोजेदार हैं वो रोजा इफ्तार कर लें तो बड़ी बैड़ गई अपना मुबाइल लेकर सेलफी स्टिक के साथ और उन्होंने बहुत देर तक शूटिंग की जो उनके बराबर में उनके राइट पर एक लेड़ी बैटी थी वो बड़ी उनके चेहरे पर कुछ उक्ताहट भी थी वो देख भी रही थी बड़ी को कभ में वक्त है और मैं जो हूँ वो सेलफी स्टिक लेके सब को शूट कर रही हूँ क्योंकि मुझे ये कैपचर करके दिखाना है कि मैं कितनी खुश नसीब हूँ इसलिए मैं ये सब कुछ कैपचर कर रही हूँ तो बड़ी ने ये काम किया उसके बाद जनाब जब रोजा अब तुम भी खाओ फिर जो उनके दाएं पे खातून थी उनको भी दी जो मिठाई उनको आकर स्पेशली मिली थी उन्होंने भी उसमें से ली फिर जो बड़ी है वो इसी तक गोदों में लगी हुई थी नहीं पहले आप पहले आप पहले आप पहले आप के वहां पर जो एक मुन्तजमीन होते हैं, इंतजामिया होती है, मैनेजमेंट होती है, जो सुफरा लगाती है, सुफरा कहते हैं न, वो आ गए और वरकर्स और उन्होंने सब कुछ रैप अप करना शुरू किया, तो बड़ी एकदम से बड़ बड़ा गई, और कहने लिए कि अराम से अराम से यानि भाई सहब अराम से अभी तो बड़ी मुवमेंट्स को कैपचर कर रही थी, बड़ी जो है, यहाँ पर प्यार समेट रही थी, और यहाँ पर जो प्यार भरे लमहात तो वो कैपचर नहीं कर पाई, लोगों का इतना प्यार मिला अपने विलॉग के एंड में, तो वो यह चीज़ दुनिया को दिखाना चाह रही थी, और आपने इतनी जल्दी सब कुछ समेट के कहा कि बस बीबी, बहुत विलॉगिंग हो गई, अफ्तार भी हो गया, अब चलो सब जल्दी से नमास पढ़ो और उठो, यहाँ से बहुत हो गई आपकी विलॉगिंग, तो बड भी लिया कि आप आखिर दिखाना क्या चाहती थी, मतलब आप यह बताना चाहती हैं लोगों को कि आप बहुत खुश नसीब हैं, और आपका जो नसीब है, वो एक आम इनसान के नसीब से बहुत ज्यादा बुलंद है, और आपको जो है, यहाँ पर अफ़तार करना नसीब ह और अफ़तार से पहले दुनिया जब अबादत में मशूल थी, आप सेलफी स्टिक लेकर हर एक को कैपचर कर रही थी, कि आपके दाएं बाएं जो बाजू पे बैठे हुए लोग थे, वो भी परेशान थे, कि आखिर बीबी कर क्या रही है, लेकिन बीबी को तो काम करना थ और बीबी ने अपना काम किया और फिर अपने घर की रह ली तो ये एक छोटा सा मेरा रियक्शन था, मुझे बनाना नहीं था, इन फैक्ट देखें, अबादत जो है, वो अल्ला और बंदे का तालुक है, और मैं शदीद खिलाफ हूं कि जो अपनी अबादत है ना, उसको क बहुत मजबूर करते हैं, बहुत मजबूर करते हैं, तुम नमागनाज नहीं पढ़ती है, तुम रोज़ान नहीं रखती है, तुम वजूल नहीं क्यों नहीं है तू नमाज तो पढ़ती नहीं है कभी तुझे कलाम पाक पढ़ते तो देखा नहीं है तो सितारा इसलिए लोगों को कैपचर करके दिखाती है अरे भई रहम कर दो मैं भी मुसल्मान हो अलहमदुलिल्ला और जिस तरह तुम लोग मुसल्मान हो तो मुझे भी बादत करनी है अपने रब को राजी करना है तुम लोग ऐसा क्यों बोलते हो तो सितारा के विलॉग में जो कुछ एक चीजें हमें नजर आई ना तो मुझे उसका रीजन समझा गया था लेकिन बड़ी के विलॉग में जो आज उन्होंने एक कलाम पाक पढ़ते हुए क्लिप शूट किया मुझे उसका कोई रीजन समझ नहीं आया फिर जो उनको बहुत प्यार मिला और वो कैप्चर नहीं कर पाई रौजए रसूल सललाहु अलही वाली वसल्म पर मुझे इस बात का भी जो एक रीजन है लॉजिक है समझ में नहीं आया मतलब बड़ी बाजी और कैप शूचर होने से रह जाया जिसे वो चाहती हो कि वो दिखाएं ऐसा वो होने नहीं देंगी तो ये था एक चोटा सा रियाक्शन उमीद करती हूँ आपको पसंद आएगा मेरे किसी से कोई परसनल ग्रजिस नहीं है लेकिन जब फैक्स आते है न तो फैक्स पर बात करना तो बनता ही बनता है अल्ला हम सब को हिदायत दे हम सब की अबादात को खबूल फरमाएं रिव्यूज रियक्शन विलॉग सब यहीं धरे रह जाएंगे और हम सब को अपने रब के हुदूर पेश होना है बस इस बात को याद रखिए इन चीज़ों को इतना सरपे सवार मत जीए कि आप किसी की अबादात के पीछे पड़ जाएं खुश रहें दौा में याद रखें अल्ला हाफिज